जमू में बीजेपी के पूर्व मल्सी अजे भारती ने एक प्रेस वार्था को संभोधित किया पत्रकारों से बाची की दुरान उन्होंने आरोब लगाया कि कश्मीरी पंडित विस्थाफिस समधाय को अपनी पसंद के वेक्तियों का प्रतंद्रत करने या पाने का अधिकार देने से इंकार करना चुरावायुक की बार-बार की गईला परवाही है जमू की डेपिटी मेयर पुर्णिमा शर्मा ने नगर निगम आयुक्त अवनी लवासा के साथ मिलकर प्रेस वार्था को संभोधित किया उन्होंने शेहरवासियों को बढ़ाई देते में कहा किस से अब शेहर का शक्र बदल जाएगी उन्होंने कहा कि सरकार ने 74 संशुर्दन को लागू कर विकास की डोड लोगों के हाथों में देने की प्रक्रिया शुरू कर दी है इसके तहट जमू नगर निगम को 217 सड़के दी गई हैं इसके अलावा जमू नगर निगम को 25 प्राइमरी स्कूल भी दिये गए हैं जमू के पंजगा नगरोटा में भारत सेवा आश्रम संस्ता ने आज फ्री स्कूल के लिए भूमी पूजन किया इस मौके पर जमू इनवरस्टी के बीसी मलोंदर प्रिंस्पल सेक्रेटरी रेविन्यू डॉक्टर पबनकुत्वाल के साथ शिरमत स्वामी पुर्मान मंद जी महराज व अन्य गर्मानी देख्ती मौजू थे इस दुरान आश्रम की तरफ से लोगों को गर्म कपने दिये गए आश्रम का लक्ष है कि यहां गरीब बच्चों के लिए स्कूल खुला जाए अपनी पाटी की अध्यक्ष सेयद अल्ताव बुखारी ने कहा कि उनकी पाटी पीपल्स अलाइन्स पर गुपकाग डेकलरेशन के खिलाफ नहीं है बलकि उनके द्वारा फैलाए जा रहे ही जूट के खिलाफ है यह अलाइन्स आज लोगों को फिर गलत सबने दिखा रहा ह दिल्ली मेरेट एक्सप्रेस वे की कुल लंबाई 60 km है और यह चार खंडों में बठा हुआ है लिकिन दिल्ली और यूपी के टू वीलर चालकों के लिए बुरी खबर है वो इस एक्सप्रेस वे पर सफर नहीं कर सकेंगे इस एक्सप्रेस वे पर दो पहिया वाहन के प्रव के दुरान उसके कबजे से क्यावन किलो पोस्ता स्ट्रॉव और तीस हजार नगर चब्द किये है आरिपी को गिरफतार कर लिया गया है और वहन भी चब्द कर लिया गया है कि कश्मीर संभाके दक्षिनी कश्मीर के अवंतिपुरा में विक्टर फोर्स ने गुलिस्तान इंस अपनी प्रस्तूती दी जम्मू में डिजिबर लोगों द्वारा अपनी मांगों को लेकर यूटी जम्मू किश्मीर प्रशासन के खिलाब बैनर पोस्टर लेकर विरोध पदशिन किया गया उन्होंने कहा हम अपना बैकलॉग को अब मांग नहीं है जो सूप्रीम कोट के क्रेट हुआ है आठ अक्टूबर 2013 को सूप्रीम कोट आफ इंडिया ने कहा कि पोस्टे आइडेंटिफाइग कर दी जाए और खाली पोस्टों को फिल अप कर दिया जाए पर आज साथ साल हो गए प्रशासन सोयाफ हुआ है कोई भी डिजेबल परसन को उसका हग देने को त इस प्रोग्राम में बीजेपी निता वो पूर्व उपमुख्यमंत्री कविंद्र गुपता ने मुख्य असिती के तौर पर शिर्कत की अब जम्मू नगर निगम ही नहीं बलकि अनि विभाग भी कॉर्परेटरों द्वारा निरहारे प्राथमिक्ताओं के आधार पर कारी करेंगे सरकार ने 74 वे संशोधन को लागू कर विकास की दोर लोगों के हातों में देनी की प्रकरियाज शिरु कर दी है सभी विभागों के सिटी डिविजन नगर निगम के आधीन आ रहे हैं लोगों द्वारा चुने कॉर्परेटर जो कारते करेंगे विभाग को नहीं प्राथमिक्तापर करवाना पड़ेगा इससे शहर का कोई भी छेतर अचूतार नहीं रहे जाएगा क्योंकि कॉर्परेटर मोहलों की हर चोटी बड़ी समस्या से वाकफ होते हैं कश्मीर गाटी में बरफबारी शुरू हो गई है आतंकवादियों ने भी भारती सीमा में गुस्पैट के प्रयास तेज कर दिये हैं बारती सीमा की सुरक्षा पे तैनाज जवान बरफबारी के बीच पूरी सज़ता बरते होई है गत्र अवीवार सुमवार की मधिरातरी को उत्री कश्मीर के जिला को प्वाड़ा में नियंतर रेखा से सटे मचेल सेक्टर में बरफबारी के बीच गुस्पैट का प्रयास कर रहे आतंकवादियों को बीएसफ के जवानों ने गोली बारी कर खदेर दिया वहीं राज से हो रही बरफबारी सर्च ऑप्रेशन में बाधार डाल रखी है शिर्णगर के उचाई वाले इलाकों में देर राज शुरू ही बरफबारी के बाद घाटी को कडाकी कि ठन ने चकड़ लिया है मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों तक कश्मीर वरद्दा के पहड़ी इलाकों में भारी बरफबारी जबकि जम्मु संभाग के मैदानी इलाकों में हलकी बारी शोनी की संभाग न चताई है सुबह से ही मौसम विभाग ने बविश्यवानी की थी उसका असर दिखना शुरू हो गया है कश्मीर के पहड़ी इलाकों वर्जमु संभाग के पीर पंचाल के परवत श्रिंखला पर सुबह से होरी बरफबारी के बाद पुंच को कश्मीर से जोड़ने वाला मुगल रोट जबकि शिरगर को ले से जोड़ने वाले जोजिला मार्क वाहनों की आवाजावी के लिए बंद कर दिया गया है मौसंद विबाग के अनुसार बाराव मुला में स्की रिजॉर्ट गुलमर जहां पिछले सब्ता दो फिट बरफबारी हुई थी मितापमान माइनल 7.4 डिग्री सेल्शे तक पहुंच गया है गाटी में सबसे ठंडा इलाका रिकॉर्ड किया गया इस करने का फैसला लिया है रेलवे प्रवक्ता के अनुसार रेलगाडी 05098 जम्मू भागलपूर एक्सप्रेस जम्मू रेलवे स्टेशन से 24 नवंबर को चलेगी जबकि वापसी में ये रेलगाडी भागलपूर से जम्मू के लिए 26 नवंबर को रवाना होगी वहीं रेलगा प्रवाडी संख्या 02331 हावडा जम्मू तवी एक्सप्रेस हावडा से जम्मू रेलवे स्टेशन के लिए 24 नवंबर को चलेगी